Hello friends, I am sure आपको ये बात तो पता होगी कि इसी साल इंडिया ने आस्ट्रेलिया से दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का खिताब चीन कर खोद आसिल कर लिया है अगर क्या आप जानते हैं कि एशिया का दूसरा सबसे बड़ा एरपोर्ट भी भारत में ही बन रहा है आपको गर्व होगा एरपोर्ट के साथ साथ भारत में अंडर वाटर ट्रेन तक बनाई जा रही है साथ ही बन रहा है दुनिया का सबसे उंचा मंदिर जहां आपको साक्षाथ श्रीकृष्ण जी की लीलाओं के लाइफ दर्शान होंगे ऐसा लगेगा आपको कि मानो भगवान विष्णू के वैकुन फ्लोक में ही साक्षाथ पहुँच गए हो वो भी भारत को देखने के लिए वीजा की लाइनों में खड़े दिखेंगे तो चलिए फटाफट सब्सक्राइब का बटन और घंटा बजा के शुरू करते हैं आज के ये रंगीन दर्शन क्यूंकि आज के वीडियों का पांचवा माहा प्रोजेक्ट पूरा होने के बाद भारत में भगवान के साक्षाथ दर्शन करने की सुविधा भी आपको मिलने लगेगी और विदेशों तक से इसे देखने के लिए सैलानियों की भीड लग जाएगी नमबर एक पर है दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक भारत में हर जगे क्रिकेट का क्रेज कुछ इस कदर है कि भारत में क्रिकेट को एक धर्म तक कहा जाने लगा है भारत ने दुनिया को कई सर्वश्रेष्ट क्रिकेटर दिये हैं अब आगे तो और भी बड़ी लाइन लगने वाली है ज़रा सोचिए कैसा लगेगा आपको अगर आपको दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में बैट कर क्रिकेट देखने का मौका मिले तो जहां आपके चारो तरफ लाखो लोग बैठे हों और सभी अपने फेवरेट क्लाडी के लिए चीयर कर रहे हो दुनिया भर के टीवी चैनलों के कैमरे आपको कवर कर रहे हो वेल फ्रेंस आपकी एच्छा पूरी हो चुकिए आपको गर्व होगा दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम अब आस्ट्रेलिया का मेलबर्न क्रिकेट स्टेडियम नहीं रहा क्योंकि अब उसे पचाड कर पहले नंबर पर आ गया है भारत का ये विशाल क्रिकेट स्टेडियम एमदाबाद शहर के मोटेरा इलाके में तैयार इस क्रिकेट स्टेडियम को गौर से देखिए कितना आली शान लग रहा है दरसल ये वही पुराने सरदार वललब भाई पटेल स्टेडियम है मगर माजरा ये है कि उसी पुराने सरदार वललब भाई पटेल स्टेडियम को तोड़ कर ये नया स्टेडियम बनाया गया है ये स्टेडियम पहले 50,000 दर्शकों को बिठा पाता था लेकिन ये पहले के मुकाबले अब दुगने दर्शकों को आराम से जगए दे सकता है एक लाग दस हजार से ज्यादा दर्शक इसमें आराम से बैठ कर मैच देख सकते हैं इसके अलावा इस आलिशान से स्टेडियम में एक पचपन कमरे वाले क्लब हाउस है एक उलम्पिक साइस स्विमिंग पूल है 76 कॉर्पोरेट बॉक्सेज हैं जिमनेजिया में और साथ ही क्रिकेट के लिए 11 किस्म की पिछे हैं इसके अलावा इस मैदान के नीचे बारिश के पानी को निकालने का एक आधुनिक सिस्टम लगाया गया है जिसकी मदद से बारिश होने के बाद मैदान महद आदे गंटे में दुबारा खेलने के लिए तयार किया जा सकता है और अगर आप यहां कभी जाने का प्लैन बनाते हैं तो फिकर नॉट आप आराम से अपनी गाड़ी या टू वीलर लेकर यहां जा सकते हैं क्योंकि यहां पार्किंग की कोई प्राब्लम नहीं है यहां 4000 कारों, 10,000 से अधिक टू वीलरों को बड़े आराम से पार्क किया जा सकता है साथ ही अगर आप चाहें तो मेट्रो से भी यहां आ सकते हैं स्टेडियम के पास ही मेट्रो लाइन भी लाई गई है अब इतना सब एक साथ बनाये तो सोची यह स्टेडियम आखिर कितना बड़ा होगा वेल फ्रेंड्स यह स्टेडियम पूरे के पूरे 64 एकर जमीन पर बनाया गया है और इसे बनाने में पूरे 5 साल लगे है 2015 से लेकर 2020 फरवरी में जाके इसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है और ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि इसे बनाने में पूरे 700 करोड रुपे खर्चुए है PM नरेंदर मोदी ने ही दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम को बनाने की योजना बनाई थी दरसल मोदी गुजरात क्रिकेट असोसियेशन के अध्यक्ष के तौर पर भी काम कर चुके हैं उसी दौरान इन्होंने से बनाने की योजना बनाई थी और आप तो जानते ही हैं जितना बड़ा स्टेडियम उतने ज्यादा दर्शक और उतनी ज्यादा कमाई यानि ना केवल इस स्टेडियम से देश का डंका दुनिया बर में बज़ गया है बलकि ये स्टेडियम अब दुनिया पर से दर्शकों को आकश्रित भी करेगा और भारत के लिए कमाई का अच्छा जरीया बनेगा नमबर दो पर है दुनिया का सबसे बड़ा हाईवे टरनल या एशिया की सबसे लंबी सुरंग होगी सबसे पहले फ्रेंड्स आपको बताते हैं कि इसे क्यों और कहां बनाया जा रहा है जोजिला दर्रा 11,578 फीट की उचाई परिस्तित श्री नगर कारगिल ले हाईवे परिस्तित है इसी से होकर आगे लद्दाग तक जाया जाता है मगर फ्रेंड्स सर्दियों में जोजिला दर्रा बंद हो जाता है इसके बंद होने से हमारी सेना को सबसे बड़ी दिक्कत आती है क्योंकि सामरिक द्रश्टी से बेहद मैत्वपूर्ण लद्दाग सर्दियों में बाकी भारत से पूरी तरह कट जाता है यहां तापमान माइनस 45 डिगरी तक नीचे चला जाता है इसलिए इस हाईवे टर्नल को बनाया जा रहा है जोजिला टर्नल का निर्माड करे पूरा होने के बाद पूरा ले लद्दा कारगिल द्रास और सियाचिन सालो भर देश के बाकी हिस्सों से साडक मार्क से जुड़ा रहेगा फ्रेंड्स आपको ये भी बता दें कि जोजिला दर्रा दुनिया के सबसे खतरनाक रास्तों में से एक है इस दुर्गम रास्ते में वाहन चलाना बेहत चुनोती पूर्ण और खत्रों से भरा है जोजिला टनल एशिया की सबसे लंबी टूवे टनल होगी यह सुरंग मौजूदा हाईवे के नीचे 400 मीटर दूरी तक गुजरेगी सरदियों के मौसम में कारगिल पोस्ट पर खाने पीने का सामान और हतियार आदी पहुँचाने में समझ से आती है इस टनल में 80 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ़तार से वहान गुजर सकेंगे हाई टेक कम्यूनिकेशन समेथ इस टनल में तमाम जरूरी सेफटी फीचर्स भी उपलब दोंगे इस सुरंग के निर्माड में 68.08 करोड रुपे की लागत आईगी इस टनल के बन जाने पर लद्दाक शेतर में रोजगार के पर्यापत अफसर तैयार होंगे लद्दाक की खुब सुरत वादियों में पर्याटों की संख्या भी बढ़ जाएगी फिलाल सर्दियों में या केवल हवाई मार के जरिये ही टूरिस्ट आपाते हैं 2018 में प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने इस टनल की नीव रखी थी जिसके बाद से ही इस का डंका दुनिया भर में बच गया सबसे ज्यादा मिर्ची चीन को लगी जो हमेशा से लद्दाक पर अपनी गंदी नजर रखता आया है वहीं पाकिस्तान जो कारगिल पर अवैद कबजा करने की नाकाम कोशिश करके बुरी तरह हार का मज़ा चक चुका है उसे भी भारत की इस सुरंग से काफी तकलीफ हुई है मगर इसके सासाथ फ्रेंड्स दुनिया भर के अन्ने देशों की नजरों में पानी के अंदर दौडने वाली दुनिया की पहली बुलेट ट्रेंग के मिशन पर चीन तेजी से काम कर रहा है तो भारत के प्रदानमंत्री मोधी भी काहां पीछे रहने वाले थे उन्होंने भी जापान के साथ मिलकर बुलेट ट्रेन के मिशन को हरी जंडी दिखा दी जो ना केवल जमीन पर भलकि समंदर के नीचे से भी गुजरेगी मुंबई और एहमदाबाद के बीच चलने जा रही बुलेट ट्रेन देश का पहला बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट है एहमदाबाद और मुंबई के बीच हाई स्पीड ट्रेन कोरिडॉर का काम जारी है और इसी 508 किलोमीटर बुलेट ट्रेन ट्रैक का 21 किलोमीटर हिस्सा समुद्र के नीचे बनी सुरंग से होकर गुजरेगा यह इस्सा महाराश्ट्र में BKC से कल्यान सिल्फाटा के बीच होगा 2022 अगस्त महीने तक इस ट्रैक का निर्माड पूरा होने का नुमान है बुलेट ट्रेन में 800 पैसेंजर एक साथ बैट कर सफर कर सकते हैं हाला कि प्रोजेक्ट सफल होने के बाद जरूरत पढ़ने पर बैटने की शमता को बढ़ा कर 1250 किया जा सकता है बुलेट ट्रेन में भी फ्लाइट की तरह दो क्लास होंगी बुलेट ट्रेन में रिवाल्विंग सीट भी होंगी फ्रेंज जो आपके सफर को और भी आराम दायक और मदेदार बना देंगी बुलेट ट्रेन का खिराया फ्लाइट से कम और राजदानी एसी टू टियर के बराबर होगा इस प्रोजेक्ट पर लगबग एक लाग करोड रुपे का खर्चाएगा मगर मोधी जी का कमाल देखिए कि इस लागत का 80 फीसिदी जापान ने भारत को सिर्फ 0.1 परसेंट के ब्याज पर दिया है और उसे चुकाने के लिए भारत को दिये हैं पूरे 50 साल साथ ही पहले 15 साल भारत को कोई करज ना चुकाने की भी छूट जापान ने दिये लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पढ़ रहा है कि इस ट्रेन का अनंद लेने के लिए आपको थोड़ा रुखना पड़ेगा क्योंकि महराश्च सरकार ने 2019 से ही प्रोजेक्ट को होल पर रख दिया है उनका कहना है कि बुलेट ट्रेन उनकी टॉप प्रायोरिटी नहीं है इस बारे में आपको क्या लगता है बुलेट ट्रेन अभी बनानी चाहिए या नहीं आप कमेंट करके अपनी राय बता सकते हैं बारत का सबसे बड़ा एरपोर्ट और एशिया का दूसरा सबसे बड़ा एरपोर्ट उत्तर प्रदेश की गौतम बुद्ध जिले के जेवर में बनाया जा रहा है जो Great Air Noida से सिर्फ 56 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है मगर फ्रेंट्स क्या आप जानते हैं कि इस एरपोर्ट को बनाने का प्रपोजल 2001 में किया गया था मगर वेपक्ष के अडंगे के कारण ये अभी तक बनी रहा है दरसल जेवर एरपोर्ट दिल्ली के इंद्रा गांधी इंटरनेशनल एरपोर्ट से सिर्फ 72 किलोमेटर की दूरी पर बन रहा है और वेपक्ष का कहना था कि ये इंद्रा गांधी एरपोर्ट की ट्रैफिक और रेवेन्यू जेनरेशन को काफी कम कर देगा पर 2014 में मोधी सरकार आने के बाद इस पर काम होना शुरू हो गया अब बस आने वाले सिर्फ चार सालों में ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा ये पूरा प्रोजेक्ट करीब 5000 एकड़ में फैला हुआ है और इसमें लगबग 6-8 रनवे बनने वाले है इसका नाम नौइडा इंटरनेशनल एरपोर्ट होगा ये एरपोर्ट इतना बड़ा बनेगा कि इसका निर्माण चार फेज में किया जाएगा पहले फेज के पूरा होते ही यहां से हर साल लगबग 1 करोड लोग यात्रा कर पाएंगे दूसरा फेज पूरा होने के बाद यहां से 3 करोड यात्री साल आना यात्रा कर पाएंगे तीसरे फेज के बाद यात्रियों की संख्या बढ़कर 5 करोड हो जाएगी और चौते फेस यानि आखरी फेस के पूरा होते ही यहां से 7 करोड यात्री हर साल यात्रा कर पाएंगे इसी के साथ ये एशिया का दूसरा सबसे बड़ा एरपोर्ट तो बने गई साथ ही दुनिया का पाँचवा सबसे बड़ा एरपोर्ट होने का भी खिताब अपने नाम कर लेगा इस विशाल एरपोर्ट के निर्माड की खबर ने सारे विश्यो का द्यान भारत की और खींचने का काम किया है दुनिया में भारत की धाक इस एरपोर्ट के निर्माड के बाद और भी ज्यादा बढ़ जाएगी बारत के कल्चर और धार्मेक विरासत को भारत और दुनिया के बच्चे बच्चे को समझाने के लिए भारत में एक या दो नहीं बलकि कई बड़े क्रिश्न मंदिरों का निर्माड किया जा रहा है करीब 2100 करोड रुपे की लागत से बन रहा है इन मंदिरों की खूबियां ऐसी होंगी जिने देख सारी दुनिया ही दंग रह जाएगी तो चलिए फ्रेंड्स जानते हैं कि भारत कैसे इन मंदिरों के जरिये भी दुनिया में च्छा जाने वाला है इन में से पहला है वरंदावन में बन रहा दुनिया का सबसे उँचा मंदिर जिसे बनाने में लगबग 800 करोड रुपे का खर्चाएगा ये मंदिर 700 फीट उचा होगा और 55 टेकड में फैला होगा इसमें 70 मंजला मंदिर बनेगा इस मंदिर को एक अम्यूजमेंट पार्क की तरह डवलप किया जा रहा है यानि इसमें लाइट शो के जरिया भगवान कृष्ण की लीलाओं को महसूस कर सकेंगे जैसे किसी अम्यूजमेंट पार्क में जूले होते हैं ठीक वैसे ही यहां अगासूर, बकासूर, पूतना जैसे राक्षसों के वद से जुड़ी एक्टिविटी होंगी मंदिर का मुख्य हॉल इतना बड़ा होगा कि उसमें एक बार में पाँच हजार लोग आसानी से भगवान के दर्शन कर पाएंगे साथी इसमें भागवत गीता एक्सपो भी होगा, इसमें भागवत की प्रमुग गटनाओं को दिखाया जाएगा मंदिर में यमुना क्रीक भी होगा, इसमें लोग परिवार के साथ यमुना नौका विहार का आनंद ले सकेंगे कैपसियूल एलिवेटर यहां का खास आकरशन होगा, इसमें बैटकर लोग काफी उचाई तक उपर जाएंगे और ब्रमांड के विबिन पहलूँओं को जान सकेंगे इसी तरह बैंगुलोरू के वैकुंट हिल पर श्रीकृषन लीला थीम पार्क बनाया जा रहा है, जिसे बनाने का खर्च लगबख 750 करोड रुपे आएगा अब बात करते हैं कि यहां दुनिया को हैरान करने के लिए क्या-क्या खास होगा यह थीम पार्क घने जंगल और व्रंदावन का पूरा एहसास देगा भगवान श्रीकृषन ने अपने जीवन में जितने राक्षसों का वद किया है, उन सबी घटनाओं का चित्रन इस थीम पार्क में होगा इसके साथ ही वैकूंट experience वाला एक section भी होगा इसके दर्शन करने के लिए जब भी आप अपने परिवार के साथ जाएंगे तो आपको एक पौरानेक विमान जैसा दिखने वाले विमान में बिठा कर उडाते हुए धाम तक ले जाया जाएगा इसकी बनावट वैसी ही होगी जैसी पुराणों में वैकूंट के लिए लिखी है आप खुद वैकूंट में भगवान के वास को महसूस कर पाएंगे मंदिर में 5000 कारों की पार्किंग की विवस्था भी होगी मंदिर के परिसर में एक हैली पैट भी बनाया जाएगा इन विशाल मंदिरों की निर्माण की खबर ने ना केवल दुनिया का ध्यान भारत की और खींचा है बलकि इनके पूरा होने के बाद भारत की धार्मिक और सांस्कृतिक विरासत वर प्राची नितिहास देखने के लिए परियाटकों की लंबी-लंबी लाइने भी लग जाएंगी सो फ्रेंड्स इंडिया में एक के बाद एक कितने सारे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं अगर आप नहीं है इस चैनल पर तो सब्सक्राइब करके घंटा दवाना ना भूले ताकि आगे आने वाले किसी भी वीडियो को आप मिस्स ना कर सकें माँ जब लूई गाले किसी भीडियो करके अप स्याओ़े प्रोजेक्ट्स आपाद़े ना एक कितने सारे जाने भीडियो को आवें एक कितने सारे बड़ेश़े प्रोजेश़ें से प्रोजेश रहे हैं